Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ansh और आप देख रहे हैं bitten tech यूट्यूब चैनल। तो यहाँ इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा सा वॉक थ्रू देने वाला हूं कि आप कैसे मेरी website से मेरे बनाए हुए ethical hacking courses या जनरली कोई भी course को आप परचेज कर सकते हो, क्या प्रोसीजर है, कैसे अप्रोच करना है और कैसे एक्सेस मिलेगा आपको। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, भले उनको मन, बहुत मन है course लेने का, काफ़ी उन्होंने बना के रखा है मन कि उनको ethical hacking सीखनी है अच्छे से प्रोफेशनली, लेकिन फिर जब अप्रोच करते हैं तो समझ में नहीं आता कैसे परचेस करें, या कभी doubts रहते हैं कि हम जहाँ पैसा दे रहे हैं सही जगह जा रहा है कि नहीं जा रहा है, या सब कुछ सेफ है कि नहीं है जो हम कर रहे हैं, कन्फ्यूजन्स होते हैं। तो उसको मैं क्लियर करने आया हूँ इस वीडियो में। आपको क्या क्या करना है परचेस करने के लिए और कैसे एक्सेस मिलेगा आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दूँ कि इस website को आप अगर खोलते हो डेस्कटॉप में तो वो रिकमेंडेड है, और अगर आप मोबाइल पे करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ से भी परचेस कर सकते हो, लेकिन इंटरफेस में थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है आपको देखने में। तो मैं ये बोलूँगा कि आप डेस्कटॉप में खोलें तो आपके लिए बेटर रहेगा। यहाँ पर देखिए ये website का फ्रंट पेज है, ठीक है। यहाँ पर आप आओगे इस website पे products.bittentechsolutions.in। उसके बाद आप course को यहाँ पर या तो सर्च कर सकते हो अपने नाम, अगर आपको नाम पता है तो, लेकिन यहाँ पर कैटेगरीज हैं कि आपको कौन से कैटेगरी का course चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन यहाँ पर फुल एक लिस्ट आपको मिल जाएगी। ऊपर जो नेविगेशन बार है यहाँ पर एक बटन है कोर्सेज का, तो अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो सारे कोर्सेज जो इस website में है वो आपको दिख जाएंगे। आप इस पर जाओगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बताना भूल गया कि इस website पे आपको एक अकाउंट बनाना है, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। कुछ भी करने से पहले आपको इस website पे अकाउंट बनाना है और अकाउंट बनाने के बाद ही आप प्रोसीड करना course परचेज करने के लिए, क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर अकाउंट बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर गेट स्टार्टेड का बटन आता है ऊपर, ये देखिए लॉगिन के बाजू में, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है अपना, यहाँ पर निकनेम डाल दो जो भी आपको डालना है, अपना नाम डाल दो यहाँ पर फुल नेम। उसके बाद आपका ईमेल जो काम करता है, ठीक है, इसी ईमेल पे आपको मिलेंगे एक्सेस कीज़ या जो course से रिलेटेड जो भी मतलब जो डिटेल्स या जो मेल्स आएंगे आपको इसी ईमेल पे मिलेंगे, तो ये सही डालना। उसके बाद अपना यूज़र नेम अपने अकाउंट का ये आपको डालना है। उसके बाद पासवर्ड आप सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करोगे रजिस्ट्रेशन में तो रजिस्टर हो जाओगे आप। उसके बाद आपको साइन इन करना है अपने अकाउंट से। तो जो अकाउंट आपने बनाया था वही अकाउंट यहाँ पर आप डालिए। मैं डालता हूँ यहाँ पे अपने अकाउंट से, मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो ठीक है, ये पहली चीज़ है, ये आपको ध्यान रखनी है। अकाउंट बना लो, यहाँ पर आपका लॉगिन सक्सेसफुल आना चाहिए। उसके बाद आप रिडायरेक्ट हो जाओगे उसी पेज में। यहाँ पर देखिए गेट स्टार्टेड का बटन और लॉगिन का बटन हट जाएगा, यहाँ पर कार्ट का आ जाएगा और यहाँ पर आपका प्रोफाइल आ जाएगा। ठीक है, ये पूरा आपका प्रोफाइल है। आप, आप देख सकते हो अपनी प्रोफाइल को, कौन कौन से course Enrolled किए हैं, हिस्ट्री क्या है आपकी, परचेज हिस्ट्री यहाँ से देख सकते हो।
अपने ऑर्डर्स वगैरह देख सकते हो। यहाँ पे देखिए डैशबोर्ड आपको मिल जाएगा। देखो कौन कौन से कोर्सेज खरीदे थे, उसके क्या क्या स्टेटसेस हैं वो आप देख सकते हो। यहाँ पर अपनी प्रोफाइल वगैरह एडिट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर जो कोर्सेज का पेज है ये ये आपका मेन है। आपको यहाँ पर कोर्सेज परचेज करने हैं जो भी आप चाहते हो खरीदना। यहाँ पर आप देखिए जो भी कोर्स आपको परचेज करना है ना, आपको यहाँ पर एक बटन दिख रहा होगा ऐड टू बास्केट का। आप यहीं से चाहे तो इसको बास्केट में ऐड कर सकते हो जो आपका कार्ट है, ठीक है। और अगर आप कोर्स का पेज भी खोलना चाहते हो तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करें कोर्स के नाम पर, आपको ये पेज दिखेगा। आप यहाँ पर एकदम थरोली सब कुछ पढ़ लें कि क्या डिटेल्स हैं या क्या आपको जो सीखना है वो आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। सारा का सारा यहाँ पर देखिए जो जो सिखाया गया है वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्या क्या सिखाया जा रहा है आपको इस कोर्स में, और जो टॉपिक्स होंगे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे सारे के सारे। अभी तो इसमें नहीं डले हुए हैं, लेकिन जिसमें डले होंगे जैसे कि ये कोर्स है एक्सप्लॉयटेशन, इसमें सारे टॉपिक्स डले हुए हैं पहले से और सब कुछ डिटेल में आपको इस कोर्स पेज पे दिया हुआ है। तो एकदम ध्यान से पढ़ के आप चाहें तो एनरोल कर सकते हो। दे, देखिए ये सारे टॉपिक्स हैं, ये सारे वीडियोस हैं, यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस हैं और जो और दूसरे यहाँ पर मॉड्यूल्स हैं सब में उतने ही वीडियोस हैं यहाँ पर लगभग। तो ये काफ़ी बड़ा कोर्स है। तो ये यहाँ पर आप देख करके लोगों के रिव्यूज़ पढ़ के जो भी आप पढ़ना चाहो यहाँ पे देखो, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो पढ़ लेना, लेकिन मेरे तरफ से तो गारंटी है कि अच्छे लगेगा आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप कोर्स पेज आप खोल चुके हो, उसके बाद यहाँ पर आना राइट साइड में ऐड टू बास्केट का ऑप्शन होगा यहाँ पे। जैसा जो यूडेमी का इंटरफेस है ना, अगर आपने यूडेमी में मतलब आपने एक्सप्लोर किया है तो आपको यहाँ भी वही सेम लगेगा। ये कोर्स का वीडियो है, यहाँ पर प्राइस है, इसके नीचे आपको मिलेगा ऐड टू बास्केट। आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर जब आप मोबाइल में खोलोगे ना तो ये पेज के लास्ट में होगा, तो पेज के लास्ट में एकदम स्क्रॉल करो आप, वहाँ पर मिल जाएगा आपको। तो ऐड टू बास्केट करो, ये पेज रीलोड हो जाएगा। ये देखो ये बास्केट में मेरे कार्ट में ऐड हो जाएगा। तो अगर आप कार्ट देखना चाहते हो तो ऊपर एक आइकन है यहाँ पर नेविगेशन बार पे, ये कार्ट का आइकन है, यहाँ पर आपको दिखाएगा कि आपके कार्ट में क्या क्या चीज़ें हैं। अगर आप चाहो तो एक और कोर्स यहाँ पर ऐड कर सकते हो, मल्टीपल कोर्सेज, जैसे कि ये मेरा एक्सप्लॉयटेशन है, इसको भी अगर मैं खरीदना चाहता हूँ तो मैं इसको भी ऐड टू कार्ट करूँगा, ऐड टू बास्केट करूँगा और ये मेरे बास्केट में आ जाएगा। दो चीज़ें हैं अभी मेरे बास्केट में। तो अगर मैं चाहूँ, अगर मैं checkout करना चाहता हूँ और कोई कोर्स नहीं खरीदना चाहता तो मैं यहाँ पर व्यू बास्केट करूँगा या checkout करूँगा डायरेक्टली। मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप व्यू बास्केट करो यहाँ पे। तो ये व्यू बास्केट में जाना आप और इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा क्या क्या आपने परचेज़ किया हुआ है। देखो यहाँ पर जैसे कि मैंने प्री hacking लिया था तो मुझे एक्सप्लॉयटेशन में डायरेक्ट डिस्काउंट मिल रहा है कार्ट में, और ऐसे ही आपको भी मिलेगा। अगर आप प्री hacking के बाद लेते हो एक्सप्लॉयटेशन तो आपको 500 का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है यहाँ पे। तो ये है आपका, यहाँ पर आप कूपन कोड चाहे तो अप्लाई कर सकते हो डिस्काउंट के लिए। जो टोटल आपको पे करना है यहाँ पर दिखेगा, उसके बाद आपको checkout पे प्रोसीड करना है। फिलहाल मैं बता दूं कि जो पेपाल गेटवे है वो काम नहीं कर रहा है ऑटोमेटिकली। आप अगर पेपाल से पे करना चाहते हो, किसी और कंट्री से हो, तो यहाँ पर डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं नोट में कि आप मेरी पेपाल आईडी पे, इस आईडी पे भेज दो अपने सारे डिटेल्स के साथ, आपका ईमेल, फ़ोन नंबर और जो आपका मतलब अकाउंट का जो आईडी है वो भेज दो, आपका फुल नेम भेज दो, और फिर मैं आपको रिवर्ट बैक करूंगा। आपको एनरोल करने के बाद आपका पेमेंट रिसीव हो गया, उसके बाद सारा प्रोसीजर होगा, फिर आपको मेल आ जाएगा।
यहाँ देखिए, अगर आपका पेपाल से नहीं करना है आपको, अगर आप इंडिया के ही हो तो आप प्रोसीड टू checkout करोगे, ठीक है। यहाँ पे ओके करना है आपको, क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आती है बिलिंग डिटेल्स। इसको आपको सही सही फिल करना है पूरी डिटेल्स आपको, जिसमें भी यहाँ पर स्टार लगा हुआ है ना, फर्स्ट नेम ये है, लास्ट नेम, कंपनी नेम नहीं है, ऑप्शनल है। उसके बाद कंट्री आपकी अगर जो भी है, उसके बाद आपकी एड्रेस है वो डाल दो यहाँ पे। उसके बाद फ़ोन और ईमेल सबसे इंपॉर्टेंट है, ईमेल आपको सही डालना है, फ़ोन भी सही डालना है, ये दोनों चीज़ें, क्योंकि क्या होता है ना, जो भी course से रिलेटेड जो क्वेरीज होंगी या कुछ भी इश्यूज होंगे आपके अकाउंट से रिलेटेड, तो इसी में आएंगे आपको। और, और अगर यहाँ पर आपको रिसीव नहीं हो रहे हैं तो मुझे आपका एक्सेस हटाना पड़ेगा अनफॉर्चुनेटली। तो ये ध्यान रखना कि ईमेल और फ़ोन आप सही डालो ताकि कॉन्टैक्ट हो पाए आपसे। उसके बाद जो आपकी ऑर्डर समरी है आपको मिल जाएगी। फिर जो payment options हैं आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है पे विथ यूपीआई क्यूआर कोड, ये मोस्ट रिकमेंडेड ऑप्शन है अगर आप यूपीआई यूज़ करते हो तो। एक तरीके से मैं यूपीआई को प्रमोट कर रहा हूँ यहाँ पे। अपना जो एड्रेस है यूपीआई एड्रेस यहाँ पर आप डाल दो, ठीक है। मैं फॉर एग्जांपल अपना यूपीआई एड्रेस डाल रहा हूँ यहाँ पे। इसके बाद आपको मतलब इसके बाद एक पेज खुलेगा, यहाँ पर मैं प्रोसीड करता हूँ पेमेंट में। सारी डिटेल्स डालने के बाद आप प्रोसीड करें पेमेंट पे, यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट। उसके बाद ये पेज खुलेगा, आपको यहाँ पर एक क्यूआर कोड मिलेगा। इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है अपने किसी भी पेमेंट ऐप में, किसी भी यूपीआई पेमेंट ऐप में जो भी आप यूज़ करते हो, उसमें ऑप्शन है यूपीआई क्यूआर स्कैन करने का, इसको स्कैन कर लो। उसके बाद जो यूपीआई आईडी आएगी उस पर आपको पे करना है, यहाँ पर दिया भी हुआ है, आप चाहें तो डायरेक्टली इसी पे पे कर सकते हो। और एग्जैक्ट वही अमाउंट जो आपका ऑर्डर अमाउंट है वो आपको पे करना है, ठीक है, एग्जैक्टली। और जो आपका ऑर्डर आईडी है वो आप याद रखना। और अगर आप पेमेंट कर लेते हो उसके बाद ही आप यहाँ पर प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप करोगे, ठीक है, उससे पहले नहीं करना है। पहले पेमेंट कंप्लीट हो जाए, आपका अमाउंट ट्रांसफर हो जाए आपके ऐप से, उसके बाद ही यहाँ पर प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप करना। तो यहाँ पर कंफर्म करना है आपको पेमेंट। अगर आपका अमाउंट डिडक्ट हो, मतलब आपके बैंक से डिडक्ट हो चुका है, उसके बाद आप कंफर्म करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कंफर्म करना है, ये प्रोसेसिंग करेगा और फिर डायरेक्टली आपको ये रिडायरेक्ट कर देगा, ये checkout पेज में आपका ऑर्डर डिटेल्स मिल जाएगा। फिलहाल याद रखना कि आपका अभी ऑर्डर ऑन होल्ड है, मैं वेरीफाई करूंगा उसके बाद आपका प्रोसेसिंग में जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये हो गया एक मेथड। उसके बाद आपके और भी ऑप्शंस है पेमेंट करने के, जैसे इंस्टा मोजो, आप जानती होंगे इंस्टा मोजो, सारे ऑप्शन है वहाँ पर, नेट बैंकिंग, यूपीआई या जो भी वॉलेट वगैरह आप यूज़ करते हो ऑनलाइन का। फिर कैश फ्री है, ये बहुत ही अच्छा एक पेमेंट गेटवे है, इसमें भी आपको सारे ऑप्शंस मिलते हैं ऑनलाइन के। उसके बाद पेपैल फिलहाल काम नहीं कर रहा है, ठीक है। उसके बाद आप स्ट्राइप से कर सकते हो, अगर आपका कोई इंटरनेशनल या जो आप कार्ड से अगर पेमेंट करते हो तो कार्ड नंबर डाल के, एक्सपायरी डेट डाल के, कंप्लीटली सिक्योर है, ठीक है। मैं बता दूं ये पेमेंट गेटवे H T T P S में काम कर रहा है, कम्प्लीटली सिक्योर है, जो पी सी आई स्टैंडर्ड है सारे के सारे फॉलो कर रहा है, ये जो भी स्टैंडर्ड है सारे वही चीज़ें लगी हुई हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 500 से ज़्यादा लोग यहाँ पर कोर्स पे एनरोल हो चुके हैं और वो कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है उनको, सब सही चल रहा है। तो यहाँ पर अगर हो जाएगा आपका पेमेंट तो आपको अपने अकाउंट का जो डिटेल्स है आपकी यहाँ पे आपको दिखेगा। यहाँ पे जब आप यूपीआई वाला यूज़ करोगे, अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ ना तो यहाँ पर ऑन होल्ड दिखेगा आपको। ऑन होल्ड है मतलब मैंने अभी वेरीफाई नहीं किया है, जब वेरीफाई हो जाएगा तो ये प्रोसेसिंग में आएगा। प्रोसेसिंग के जस्ट पाँच मिनट के इंटरवल में ही ये ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा और आपको आपका एक्सेस मिल जाएगा आपके ईमेल पे। आपको एक मेल आएगा, ठीक है, वो मेल पे होगा आपका एक्सेस की, आपको इस टाइप का मेल आएगा, ठीक है। तो ये मेल जो होगा आपके अकाउंट वाले ईमेल पे आएगा जो आपने भरा था जब आपने अपना अकाउंट क्रिएट किया था, तो उसी मेल पे आएगा। तो यहाँ पर सारे डिटेल्स हैं, कैसे आपको एक्सेस करना है, क्या क्या आपको फॉलो करना है, क्या नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको इस मेल में मिलेगा वो है आपका एक्सेस की, जो यहाँ पर आपका डिस्प्ले होगा। तो जो एक्सेस की आपको मिला है उसी के थ्रू आप अपने कोर्स को देख सकते हो। हालांकि जो एनरोलमेंट है वो पहले हो गया है, लेकिन जब आप कोर्स का पेज खोलोगे तो वहाँ पर आपको एक पॉपअप आएगा कि आपको अपना एक्सेस की डालना है, वो सिक्योरिटी के लिए है। तो वहाँ पर आप अपना ये एक्सेस की डालोगे तब आपका जो वीडियो है वो प्ले होगा। तो ये काफ़ी ज़रूरी है और काफ़ी कॉन्फिडेंशियल है, किसी और को मिल गया तो फिर आपका कोर्स नहीं खुलेगा, आपके वीडियोस प्ले नहीं होंगे। तो ये बात याद रखना है, इसको कॉन्फिडेंशियल रखना है किसी भी केस में। और सारे जो यहाँ पर डिटेल्स हैं वो आपको मिल जाएंगे, कैसे आपको क्या फॉलो करना है, कैसे वीडियो देखने हैं वो मैं नहीं बताने वाला हूँ, आप खुद समझदार हो, वो आप यहाँ पर देख लो, आप समझ जाओगे। तो ये ऐसे ही सिंपल सा, जब आपका कोर्स एनरोलमेंट हो जाता है और आपको एक्सेस मिल जाता है तो यहाँ पर आप जाइएगा Enrolled Courses में, आपको दिख जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पर मेरा एक कोर्स है TechHacker Pre-Hacking, ये मैंने किया हुआ है एनरोल, तो मैं इसको खोलता हूँ और इसके अंदर जो वीडियोस हैं ना वो आपके एक्सेस में आ जाएंगे। ये देखिए, ये जो वीडियोस हैं, या मैं खोल लेता हूँ कोई भी एक वीडियो। तो देखिए यहाँ पर एक पॉपअप आया, इस टाइप का पॉपअप आएगा आपको, आपको अपना सीरियल की डालना पड़ेगा, यहाँ पर आप डाल देना, उसके बाद आपका वीडियो खुल जाएगा। तो मैंने अपना की डाल दिया और यहाँ पर आपका वीडियो यहाँ पर आ जाएगा और आप यहाँ से प्ले कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो यही है अपना पूरा प्रोसीजर, कैसे कोर्स देखा जाए, कैसे उसको ख़रीदा जाए, कैसे एक्सेस लिया जाए कोर्स पे और कैसे देखा जाए। तो ये पूरा प्रोसीजर है। I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा और कोई कंफ्यूज नहीं होगा, सब कोर्सेज ले पाएंगे ईजिली। तो बस यही था एक छोटा सा वीडियो, एक वॉक थ्रू था और I hope अब आप कोर्सेज ले सकते हैं। मेरे साइट पे ethical hacking के कुछ कोर्सेज हैं, काफ़ी बड़े, काफ़ी अफोर्डेबल, आप चाहें तो ethical hacking सीख सकते हैं इन कोर्सेज से और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आपको एकदम प्रोफेशनली। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ताकि ऐसी video cyber security ethical hacking के आगे भी आपको मिलते रहें यूट्यूब पे। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही। देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।